नमस्कार मित्रों, मैं reiki grand master Manish Sharma. आज हम कुदरत के ऐसे जो कि बिल्कुल कुदरती हैं, ऐसे 5 तरीके नहाने के, 5 स्नान आज आपको बताऊंगा, जो कि जीवन भर निरोगी रहने के, शक्तिशाली रहने के, ऊर्जावान रहने के, चुस्त फुर्त रहने के बहुत अचूक औजार हैं, बहुत उच्च दर्जे के स्नान हैं। तो 5 तरीकों के ऊपर आज बात करेंगे, क्या क्या है और किस प्रकार से यह 5 स्नान हम कर सकते हैं। तो जो मित्र मेरा बार बार नंबर्स मांगते हैं कमेंट में, तो कृपया करके अपना आप लिख दिया करो क्या आप चाहते हो। आमतौर पे बहुत सारे लोग वही चीज़ें पूछते हैं जो कुछ मैं बता चुका हूँ क्या करना है, वो शॉर्ट में लेते हैं, वीडियो देखने की कष्ट नहीं करना चाहते, इसलिए शॉर्ट में सीधा नंबर ढूंढ के कॉल करने के ऊपर उनका पूरा ध्यान लगा रहता है। तो इसके बजाय आप अच्छी तरह से वीडियोस देख लें। बाकी जिनको healing करवानी होती है या पूरे कोर्स करने होते हैं, वहाँ पे आप लिख सकते हैं, आपको नंबर दे दूंगा। तो आज हम बात कर रहे हैं 5 ऐसे कौन कौन से स्नान हैं। देखिए, हमारे शरीर के भीतर परमात्मा ने 5 तत्व लगाए हैं। 5 तत्वों से हमारा पूरा शरीर निर्मित होता है। यदि हम उन्हीं तत्वों के साथ जुड़े रहें, जैसे कि पहले मनुष्य जुड़ा रहता था, तो अपने आप उन तत्वों से शरीर को रिचार्जिंग ऊर्जा मिलती रहती है, शरीर चार्ज होता रहता है। तो आज आपको जो बताऊंगा वो पांचों प्रकृति के महातत्व हैं, तो कैसे कैसे उनका हम उपयोग करेंगे। सबसे पहला आ जाता है पृथ्वी तत्व। हम पृथ्वी तत्व से बने हैं, पृथ्वी तत्व हमारे शरीर में है। तो इसके लिए पुरातन समय में जो उपयोग किया जाता था वो केवल रोगियों को दिया जाता था, क्योंकि आम मनुष्य प्रकृति के मिट्टी के संपर्क में रहते थे, लोग खेतों में काम करते थे, नंगे पांव आते जाते थे, तो मिट्टी के संपर्क में रहते थे। तो हमारे पैरों के नीचे के दो चक्र होते हैं, जब वो ऊर्जा के संपर्क में आते हैं, धरती की ऊर्जा के धरती के संपर्क में आते हैं, तो धरती नेगेटिव चार्ज को सोख लेती है अपने भीतर, अपने आप वो नकारात्मक ऊर्जा को नीचे खींच लेती है और पॉजिटिव ऊर्जा को हमारे भीतर बढ़ा देती है। तो आजकल जैसे मट बाथ वगैरह नए नए रूपों में मिट्टी का स्नान का तरीका, जो कीचड़ शरीर के ऊपर मलना, शरीर के ऊपर कीचड़ मल के उससे नहाना, तो पूरी बॉडी में एक नई ऊर्जा का संचार करता है और नेगेटिविटी को अपने भीतर खींच लेता है, सोख लेता है।
दूसरा होता है जल तत्व। जल तत्व, जल ऐसा नहीं है कि हम जब नहाते हैं तो केवल शरीर की मिट्टी या पसीना हटाने के लिए नहाते हैं, बल्कि आपने ये बहुत बार देखा होगा कि जब भी आप कहीं यात्रा से आ रहे हैं, कुछ काम करके थके मांदे हैं, पूरा दिन काम किया है, शाम को थके मांदे हैं, आप पानी शरीर के ऊपर डालते हैं, उससे जरूरी नहीं है कोई मिट्टी ही धुलेगी, बल्कि हमारे शरीर का ऑरा जो कि शरीर से 3 इंच कम से कम, उससे अधिक कितना भी हो सकता है, जितनी किसी की प्राण ऊर्जा अधिक होगी उतना दूर तक वो फैला होता है। तो ऑरे के जैसे ही ऑरा और शरीर पानी के संपर्क में आते हैं, आपने देखा नहाते हैं तो एकदम शरीर हल्का फुल्का हो जाता है, भूख भी तेज हो जाती है और शरीर में नई ऊर्जा आ जाती है। तो ये दूसरा तरीका है जल स्नान। जल इस तरह से नहीं है कि नॉर्मल हम उसी के लिए करते हैं, बल्कि स्पेशली ऑरा से धुलता है। अगर इसको और भी पावरफुल करना हो तो सेंधा नमक, जो कि बाजार में आपको मिल जाएगा, जिसे हम सिंधु नमक, पाकिस्तानी नमक भी कहते हैं, उसका उपयोग अगर करते हैं तो ऑरे को वो इतनी जबरदस्त तरीके से प्योरीफाई करता है, शरीर की नेगेटिविटीज निकालता है इतनी जबरदस्त तरीके से कि आमतौर पे जो reiki मास्टर ऐसे होते हैं कुछ या reiki सिखाने वाले, तो अगर वो अच्छी साधना नहीं कर पाते तो डेली वो सेंधे नमक का नहाने में उपयोग करते हैं। थोड़ा सा नमक पानी में डाल देते हैं, उससे क्या होता है, शरीर पे जो नेगेटिविटी आ जाती है, इधर उधर से किसी को अट्यूनमेंट दे रहे हैं उसके संपर्क में आने से आ गई, आप जा रहे हैं, 36 तरह की ऊर्जा हमारे चारों तरफ होती है, तो जैसे ही कोई ऊर्जा शरीर पे आती है तो अगर हम रोज सेंधा नमक डाल के थोड़ा सा पानी नहा लेते हैं, उसके बाद स्वच्छ पानी से नहा लें तो एकदम से शरीर का ऑरा धुल जाता है और बीमार से बीमार आदमी भी कुछ दिनों में अपने आप में हल्कापन महसूस करने लगता है, शरीर का भारीपन गायब होने लगता है, नेगेटिविटीज हटने लग जाती है। तीसरा वायु स्नान। अगर आप कहीं पहाड़ों पर जाते हैं या कभी प्लेन एरिया में ही कहीं आप ऊंची जगह पे खड़े हैं और हवा चल रही है, तो कोशिश करें कम से कम कपड़े पहने, पतले कपड़े जितने हो सके तो जितना शरीर बिना कपड़ों के हो उतने आप देर हवा में खुली बाहें करके आराम से इस प्रकार से बाहें फैला के आप आराम से हवा का अपने ऊपर खुला झोंका आने दें। तो वायु स्नान, क्योंकि हमारे भीतर भी वायु है और बाहर भी है, तो हम जैसे ही ये प्रकृति के बहुत अद्भुत तरीके हैं, जब आप इनको करेंगे तो आपको इसके इफेक्ट नजर आएंगे कि कितनी जबरदस्त चीज है, जो कहने में सुनने में छोटी सी लग रही है, उसके इफेक्ट बहुत बड़े होते हैं। वायु स्नान आप कर सकते हैं। आप थोड़ी देर पंखे में भी बैठ जाते हैं तो शरीर में कुछ हल्का हल्का सा हो जाता है, लेकिन जब कुदरती तरीके से हवा चलती है तो उसका इफेक्ट बहुत गहरा होता है। तो ऐसे में बिना कपड़ों के अगर लेटते हैं आप तो वो हमारे भीतर, हमारे चौथे चक्र, हमारे हृदय चक्र को ऊर्जावान करता है, चौथे चक्र को सक्रिय करता है, चौथे चक्र में रिचार्जिंग ऊर्जा डालने का काम करता है, जो कि हृदय चक्र से संबंधित सभी समस्याओं से दूरी बनाने में हमारी सहायता करता है, निरोगी रहने में सहायता करता है। इसी तरह से अगला एक है जो जबरदस्त, सबसे जबरदस्त है, वो है अग्नि स्नान। अग्नि स्नान करने के कई अलग अलग तरीके हैं। जैसे आपने देखा होगा पुराने समय में स्त्रियां, बच्चा कोई रो रहा है, कुछ कर रहा है, तो छोटी सी एक बत्ती जला के उसके शरीर के ऊपर घुमा के उसे तेल की बत्ती जला देती थी। तो ऐसा नहीं कि कोई पुरानी अनपढ़ लोगों का काम था, बल्कि जो बहुत वैज्ञानिक इसलिए क्योंकि वैज्ञानिक वो जो ध्यान के द्वारा अपनी अंतरात्मा के भीतर जाता है, अपने शरीर को भीतर से देख पाता है, अपनी आत्मा को देख पाता है, वैज्ञानिक वो, इसलिए मैंने विज्ञान कहा। तो उन्होंने उस चीजों को बहुत गहराई से महसूस किया कि अग्नि जो है वो हमारे शरीर के जो चक्र हैं और खासकर मणिपुर चक्र को बड़ी तीव्र ऊर्जा प्रदान करता है और शरीर की सारी नेगेटिविटी को जला देता है। तो अग्नि क्या करती है, जितनी भी गंदगी है वो सारी जला देती है। इसी तरह हमारे औरे में, हमारे चक्रों में जो नेगेटिविटी आती है, अग्नि उसको तेजी से जलाती है। तो इसका जो है बात लेने का तरीका ये होता है कि एक तो आप नॉर्मली कम से कम कपड़ों में बैठ जाएं और शरीर के चारों तरफ हो सके तो दिए जला लें या मोमबत्तियां, शरीर के चारों तरफ कोनों में एक एक मोमबत्ती या दिया जला के उसमें आप 10 मिनट 15 मिनट बैठें। आप एकदम से पाएंगे आपको नहीं भी भूख लगी थी, आपकी भूख बढ़ने लग गई, भूख पैदा होने लग गई, शरीर में एकदम हल्कापन आ जाता है, चाहे थोड़ा आए चाहे बहुत आए, क्योंकि अलग अलग सभी ऊर्जाओं के संपर्क में आए होते हैं। तो फर्क किसी किसी के तो ऐसा महसूस होगा कि शरीर बहुत हल्का हो गया, किसी को ये महसूस होगा कि शरीर थोड़ा पहले से ऊर्जावान हो गया। जिनका शरीर सुस्त रहता है, शरीर बोझिल रहता है, भारी भारी रहता है, तो ऐसे लोगों के लिए अग्नि स्नान बहुत महत्वपूर्ण होता है। ये शरीर में, औरे में, चक्रों में आई हुई नकारात्मक ऊर्जा को तेजी से जलाता है। हो सके तो शरीर के चारों तरफ आप थोड़ी थोड़े दिए थोड़ी थोड़ी दूरी पर रख के भी अग्नि स्नान कर सकते हैं। ये जबरदस्त इफेक्ट डालता है और बड़ी बड़ी बीमारियां जो खास तौर पे मानसिक बीमारियां हैं उनको बहुत तेजी से खत्म करने का काम करता है। जितनी भी मानसिक बीमारियां होती हैं, ये जब अग्नि तत्व अर्थात सूर्य चक्र हमारा बढ़ने लगता है, तो जैसे आपने देखा है सूर्य ऊपर उदय होता है संसार में, आकाश में, तो चारों तरफ अंधेरा समाप्त हो जाता है। तो जैसे ही हमारा जो सूर्य चक्र है, मणिपुर चक्र है, जैसे जैसे वो उदय होने लगता है, जागृत होने लगता है, तो शरीर की सारी नकारात्मक ऊर्जा जो कि अंधेरा है, जो कि काली ऊर्जा है, ब्लैक ऊर्जा है, ग्रे ऊर्जा है, वो सारी ऊर्जा, नकारात्मक ऊर्जा समाप्त होने लगती है और मणिपुर चक्र सक्रिय होने लगता है। इसके अलावा आकाश, आकाश तत्व को जागृत करने के लिए आकाश स्नान कह लें या आकाश तत्व को जागृत करने का जो तरीका है वो सबसे जबरदस्त ये होता है कि आप कहीं भी उल्टे लेट जाएं, आप सीधा लेट जाएं इस तरह से और आकाश में आप पलक देखें, बिना पलक झपकाए जितनी आप देर देख सकते हैं। कभी आप बहुत टेंशन में, चिंता में, बहुत भारीपन में अगर महसूस करें अपने आप को कि आप बहुत भारीपन महसूस कर रहे हैं, मन चिंता में है, नकारात्मकता में है, मन के ऊपर बहुत प्रेशर है, तो आप कहीं छत के ऊपर चले जाएं और आकाश में 5 मिनट 10 मिनट बिना पलक झपकाए देखने की कोशिश करें। अगर कोई पलक एक जगह पे ना टिका सके, इस तरह से स्थिर ना कर सके, तब भी कोई बात नहीं, तब आप नॉर्मल आंखों से आकाश को देखते जाएं। 10 मिनट में आप इस तरह से पाएंगे जैसे ऊपर का आकाश आपके भीतर आ गया और आपका भीतर से सब कुछ खुल गया। जो जो भीतर बंधा हुआ था, लॉक था, जो आपको भारीपन महसूस हो रहा था, वो सारा खुल गया और बाहर के आकाश के संपर्क में आते ही आप अपने भीतर से बहुत हल्का और पूरा आकाश अपना जागृत पाएंगे। और इससे गले का चक्र विकसित होता है, शुद्ध होता है। जिनको गले की समस्याएं हैं वो आकाश तत्व को बढ़ाने के लिए लगातार आकाश में बिना पलक झपकाए हर रोज अगर 10 मिनट देखें तो कुछ ही दिनों में गले की सारी समस्याएं गायब होती उनको नजर आएंगी। इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद, नमस्कार।